आजादी के बाद भारत के तीन सबसे वरिष्ट अफसर थे केम करियप्पा, श्रीनागेश और नाथू सिंग्राटॉर्ण पहला आमी चीफ बनने की कहानी भी बहुत दिल्चस्प है इस मुद्दे पर एक हाई लेवल मीटिंग चल रही थी जवाहलाल नहरू ने कहा कि चुकि किसी के पास अनुभव नहीं है क्यों न किसी अंग्रेज को ही सेना ध्यक्ष बना दिया जाए तब नाथू सिंग्राटॉर्ण ने कहा कि देश चलाने का अनुभव भी तो किसी के पास नहीं क्यों ना किसी अंग्रेज को ही पीम बना दिया जाए आखिरकार नाथु सिंग से ही कहा गया आप ही सेना प्रमुक बन जाए उन्होंने कहा नहीं जो सबसे वरिष्ठ है वही बनेगा और सबसे वरिष्ठ है कर्यंपा